बाबा सिद्दीकी की हत्या के केस में एक नया एंगल सामने आया है। एनसीपी अजीत गुट के नेता बाबा सिद्दीकी की हत्या में चार आरोपी नहीं बल्कि 10 से 15 लोगों का एक ग्रुप शामिल था। बताया जा रहा है कि बाबा सिद्दीकी शनिवार रात अपने बेटे जीशान के दफ्तर से घर जा रहे थे। सड़क पर दशहरे की आतिशबाजी हो रही थी। इसी दौरान 10-15 लड़कों का एक ग्रुप आया और बाबा सिद्दीकी से पूछा कि हमारे साथ दशहरा नहीं मनाएंगे क्या? बाबा सिद्दीकी अक्सर ऐसे आयोजनों में लोगों के बीच चले जाते थे। शनिवार रात भी उन्होंने ऐसा ही किया। वो लड़कों के कहने पर आतिशबाजी करने लगे। इसके बाद जब वो कार में आगे की सीट पर बैठने लगे, तभी पटाखों की आवाज के बीच तीन शूटर्स ने उन पर फायरिंग कर दी। घटना के वक्त पुलिस की गाड़ी थोड़ी दूरी पर थी। एक सोशल मीडिया पोस्ट भी सामने आई है, जिसमें लॉरेंस गैंग ने हत्या की जिम्मेदारी ली है। पुलिस इस पोस्ट की जांच कर रही है। पोस्ट करने वाले का नाम शुभू लोंकर है और उसने लॉरेंस बिश्नोई, अनमोल बिश्नोई को इस पोस्ट में टैग किया है। सूत्रों ने यह भी बताया कि हमलावर न सिर्फ बाबा सिद्दीकी बल्कि उनके बेटे जीशान सिद्दीकी की भी हत्या करने वाले थे, लेकिन जीशान बाल बाल बच गए। सूत्रों ने बताया कि बाबा सिद्दीकी और जीशान सिद्दीकी एक साथ घर जाने के लिए ऑफिस से निकले थे। इसी दौरान जीशान को एक फोन आ गया और वो वापस ऑफिस चले गए। जीशान ऑफिस में बैठकर फोन पर बात कर रहे थे। अचानक गोली चलने की आवाज आई। बाबा सिद्दीकी की हत्या हो चुकी थी और हमलावर तितर-बितर होकर भाग गए थे। सूत्र बताते हैं कि अगर जीशान सिद्दीकी को फोन नहीं आया होता तो उनकी भी हत्या हो चुकी होती। कहा जा रहा है कि जीशान सिद्दीकी, जो कि बांद्रा से ही कांग्रेस के विधायक हैं, उनके विधानसभा क्षेत्र में एसआरए रीडेवलपमेंट को लेकर एक विवाद चल रहा था, जिसमें झोपड़पट्टी में रहने वाले लोगों को पुनर्वसित किया जाता है। इस रीडेवलपमेंट के तहत झुग्गियों को तोड़कर वहां रह रहे लोगों को हटाया जाना था। इसके विरोध में जीशान ने अनशन भी किया था। सूत्रों के मुताबिक रीडेवलपमेंट के विरोध को लेकर बाबा सिद्दीकी को धमकी भी दी गई थी। सूत्रों ने बताया कि बाबा सिद्दीकी हमेशा से ही सलमान के मददगार रहे हैं। ऐसे में हो सकता है कि लॉरेंस गैंग को बाबा सिद्दीकी और जीशान दोनों के मर्डर की जिम्मेदारी दी गई हो। इस हत्या की जड़ में एसआरए रीडेवलपमेंट का मुद्दा हो। इससे पहले लॉरेंस गैंग ने 14 अप्रैल को सलमान खान के घर के बाहर फायरिंग की जिम्मेदारी ली थी। मुंबई क्राइम ब्रांच ने फायरिंग केस में 25 अप्रैल को 32 साल के अनुज और 37 साल के सुभाष चंद्र को पंजाब से हिरासत में लिया था। सोशल मीडिया पोस्ट सामने आने के बाद सलमान खान की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। उनके बांद्रा स्थित घर पर पुलिस की एक अतिरिक्त टीम तैनात कर दी गई है। जिस सोशल मीडिया पोस्ट में बाबा सिद्दीकी की हत्या की जिम्मेदारी ली गई, वो घटना के 28 घंटे के बाद में पोस्ट की गई। इसे शुभू लोंकर ने पोस्ट किया है। इसमें लिखा है, सलमान खान, हम ये जंग नहीं चाहते थे, पर तुमने हमारे भाई का नुकसान करवाया। आज जो बाबा सिद्दीकी के शराफत के पुल बांध रहे हैं, वो एक टाइम में दाऊद के साथ मकोका एक्ट में था। इसके मरने का कारण अनुज थापन और दाऊद को Bollywood, राजनीति और प्रॉपर्टी डीलिंग से जोड़ना था। हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, पर जो भी सलमान खान और दाऊद गैंग की हेल्प करेगा, हम अपना हिसाब किताब लगा के रखना।
हमारे किसी भी भाई को कोई भी मरवाएगा तो हम प्रतिक्रिया जरूर देंगे, हमने पहले वार कभी नहीं किया। मुंबई पुलिस ने कॉन्ट्रैक्ट किलिंग की पुष्टि की है। हत्या में शामिल आरोपियों के नाम शिव, धर्मराज और गुरमैल हैं। शिव और धर्मराज यूपी के बहराइच के रहने वाले हैं। दोनों का कोई पुराना क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है। गुरमैल हरियाणा का रहने वाला है। धर्मराज और गुरमैल को गिरफ्तार किया गया है और शिव फरार है। बताया जा रहा है कि उसे ही हत्या का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था। शिव करीब पाँच छह साल से पुणे में एक स्क्रैप व्यापारी के यहाँ काम कर रहा था। कुछ महीने पहले उसने धर्मराज को भी पुणे में बुला लिया था। हत्या का कॉन्ट्रैक्ट देने वाले व्यक्ति ने शिव और धर्मराज की मुलाकात गुरमैल से कराई थी। गुरमैल कैथल जिले का रहने वाला है। उसने अपने दोस्त के भाई की बर्फ के सुए से बावन बार वार करके हत्या कर दी थी। जेल में वो गैंगस्टर लॉरेंस के गुर्गों के संपर्क में आ गया। जमानत मिलने के बाद वो मुंबई चला गया और पुलिस सूत्रों के मुताबिक लॉरेंस गैंग ने ही उसे मुंबई बुलाया था। पुलिस ने धर्मराज और गुरमैल को कोर्ट में पेश किया। दोनों में से एक ने अपनी उम्र सत्रह साल बताई है। उसने अदालत से कहा कि उसके साथ नाबालिगों जैसा व्यवहार किया जाए। कोर्ट ने जब उम्र की पुष्टि के लिए उसका आधार कार्ड मांगा, उसके बाद उसका बोन टेस्ट किया गया, जहां पर यह पता चला है कि वो नाबालिग नहीं है। एनआईए ने अपनी रिपोर्ट में लॉरेंस बिश्नोई की तुलना दाऊद इब्राहिम से की है और इसमें लिखा गया है कि दाऊद की तरह ही लॉरेंस ने अपना नेटवर्क बढ़ाया है। डी कंपनी का सरगना दाऊद इब्राहिम ड्रग्स कारोबार से लेकर टारगेट किलिंग, वसूली और टेरर सिंडिकेट चलाता है। 1980 के दशक में वो चोरी और लूटपाट जैसे क्राइम करता था। इसके बाद लोकल ऑर्गेनाइज क्राइम करने लगा। धीरे धीरे उसने अपना गैंग बना लिया और उसे नाम दिया गया डी कंपनी। 1990 के दशक तक उसकी गैंग में 500 से ज्यादा मेंबर्स बन गए। 10 से 15 साल में दाऊद इब्राहिम अंडरवर्ल्ड डॉन बन गया। इसमें टेरर सिंडिकेट से उसे काफी बड़ी मदद मिली। एनआईए का मानना है कि लॉरेंस बिश्नोई भी नॉर्थ इंडिया में ऑर्गेनाइज्ड टेरर सिंडिकेट चला रहा है। उसने भी छोटे मोटे क्राइम से शुरुआत की थी, इसके बाद अपना गैंग बनाया, जिसके बाद उसका नेटवर्क अब तेजी से बढ़ रहा है। बहरहाल इस पूरे मामले में अभी कई और परतें खुलना बाकी हैं। आप हमारे साथ बने रहिए। जैसे ही कोई बड़ा अपडेट सामने आएगा उसके बारे में पूरी जानकारी लेकर हम आपके सामने हाजिर हो जाएंगे।